Hey guys, welcome back to Bit India channel. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अप्रैल मंथ स्टार्ट होने में सिर्फ तीन दिन बाकी हैं। फर्स्ट ऑफ अप्रैल से सभी इंडियन क्रिप्टो यूजर्स के लिए thirty percent flat tax on crypto currency will be applicable. तो यहाँ पर लास्ट लोकसभा के अंदर क्या बातचीत हुई थी cryptocurrency को लेकर के, क्या कहा गया था, पॉजिटिव जो बातें थी वो सभी आपके साथ लास्ट वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की है, आप जाकर देख सकते हैं। अब दोस्तों, जो राज्यसभा से फाइनल रिजल्ट आना है उसमें भी चांसेस कम है कि फेवर में वो रिजल्ट आएगा, मतलब ज़्यादा चांसेस इस चीज़ के हैं कि फाइनेंस बिल पास हो जाएगा एंड 30% टैक्स सभी लोगों को इस साल तो यहाँ पर देना पड़ेगा। तो अब हम लोग ऐसा क्या करें, ऐसी कौन-कौन सी सावधानियाँ हम लोग को यहाँ पर बरतनी है एंड ऐसी कौन-कौन सी चीज़ों का हमें ध्यान रखना है जिससे कि हम लोग 30% टैक्स देने से यहाँ पर बच सकें। दोस्तों, टैक्स देना कोई गलत बात नहीं होती, टैक्स देना अच्छी बात होती है, लेकिन जब किसी चीज़ पर किसी बिना किसी रीज़न के, बिना किसी रीज़न एट ऑल, नॉनसेंस तरीके से, इलॉजिकल तरीके से जब किसी चीज़ पर टैक्स लगाया जाता है जबकि वो चीज़ वैसी नहीं है जैसा उसे बताया जा रहा है, जैसा उसे दिखाया जा रहा है, तो वो भी चीज़ एक गलत है। तो यहाँ पर 30% Flat Tax देना, जो लोग डेली का थोड़ा बहुत कमाते हैं, मंथली का पंद्रह बीस हज़ार रुपये भी कमाते हैं, उन लोगों के लिए 30% Flat Tax देना बहुत मुश्किल की बात है। एंड जहाँ तक मुझे लगता है कोई भी यूज़र 30% Flat Tax देना पसंद नहीं करेगा cryptocurrency के अंदर, क्योंकि यहाँ पर आ, लोग जुआ नहीं करते हैं, ये गैम्बलिंग नहीं है, यहाँ पर लोग अपनी मेहनत से अर्न करते हैं, प्रॉफिट अर्न करते हैं, इनोवेशन, काफ़ी सारे इनोवेशंस हो रहे हैं, इनोवेटिव प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, तो ये सब चीज़ें हैं रियल वर्ल्ड पर। अगर गवर्नमेंट इस चीज़ पर रूल्स और रेगुलेशन नहीं बनाएगी तो गवर्नमेंट चाहते हुए भी इस चीज़ को नहीं रोक पाएगी। तो यही दोस्तों एक रीज़न है कि गवर्नमेंट से हम सब लोग जो अपील कर रहे हैं कि क्रिप्टो पर से जो टैक्स है उसके लिए एक प्रॉपर स्लैब बनाई जाए, टैक्स को रिड्यूस किया जाए, रूल्स और रेगुलेशन के अंदर लाया जाए, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी ऐसी है गवर्नमेंट इसको चाहते हुए भी नहीं रोक सकती, तो एटलीस्ट उसके ऊपर प्रॉपर रूल्स और रेगुलेशन बनाकर जो, जो गलत काम हो सकते हैं उनको होने से रोका जा सके, लेकिन गवर्नमेंट ही नहीं चाहती ऐसी चीज़। तो अभी हम लोग क्या कर सकते हैं अपनी तरफ से, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। पूरे वीडियो को आप लोग ज़रूर देखना दोस्तों। सबसे पहली चीज़ दोस्तों यहाँ पर जो है इस वीडियो के अंदर आप सभी के साथ मैं शेयर करना चाहूँगा, Stop Using Centralized Exchange. जितने भी सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज हैं जैसे कि WazirX, CoinDCX, specially Indian exchange, Bitbns, CoinSwitch, Kuber and इसके अलावा दो तीन और डिफरेंट इंडियन एक्सचेंज हैं जहां पर आपको ट्रेड करने के लिए, आपको एक्सेस करने के लिए KYC की नीड होती है। तो जितने भी ऐसे एक्सचेंज हैं, centralised exchange, specially Indian exchange, जहां पर आपकी KYC की रिक्वायरमेंट होती है, उन सभी एक्सचेंज को त्याग दो एक अप्रैल से पहले। एंड इसके बाद जो इंडियन एक्सचेंज नहीं है, जो दूसरे एक्सचेंज है जहां पर विदाउट KYC आप ट्रेड कर ही नहीं सकते, डिपॉजिट या विड्रॉ नहीं कर सकते, तो ऐसे एक्सचेंजेस को भी यूज़ करना कम कर दो। मैं तो कहूँगा दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कम कर दो। इवन बाइनेंस क्यों ना हो, बाइनेंस एंड वजीरएक्स दोनों एक ही कंपनी के ही जो वजीर एक्स है तो वो बाइनेंस कंपनी का ही प्रोडक्ट हो चुका है। दो ढाई साल पहले बाइनेंस ने वजीर एक्स को खरीद लिया था, तो अभी वजीर एक्स जो है वो बाइनेंस के लिए काम करता है इंडिया के अंदर रहते हुए, लेकिन अपने हिसाब से काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी जब हमारी कंट्री के अंदर 30% 30% Tax एप्लीकेबल हो जाएगा तो गवर्नमेंट उन सभी एक्सचेंज तक रीच करेगी, चाहे वो Global एक्सचेंज हो जहाँ पर यूज़र की KYC लगी है, एंड सभी इंडियन यूज़र का डेटाबेस गवर्नमेंट मांग सकती है और एक्सचेंजेस को वो देना पड़ेगा। सो गाइस, अब आपके माइंड में काफ़ी सारे क्वेश्चन आ रहे होंगे, जैसे कि Centralized Exchange यूज़ नहीं कर सकते तो कौन से एक्सचेंज यूज़ करें, कौन से वॉलेट्स में अपने फंड्स को डालें एंड क्या करें, कैसे करें, प्रॉपर इसका एक सही तरीका क्या होना चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो स्पेशली सेफ्टी सिक्योरिटी के हिसाब से मैं बना रहा हूँ, जिससे कि आप लोग प्रिपेयर हो सकें फर्स्ट अप्रैल से पहले कि आपको क्या क्या सावधानियाँ यहाँ पर लेनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे। दोस्तों cryptocurrency का जो आधार है वो है डिसेंट्रलाइजेशन, यानी कि cryptocurrency का जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का जो बेस है वो है डिसेंट्रलाइजेशन। आने वाले पाँच सालों में नहीं दस सालों में मेरा मानना यह है कि जितने भी Centralized Exchange हैं लोग इनको यूज़ करना बिल्कुल अब बंद ही कर देंगे, ना के बराबर। आने वाला जो दोस्तों टाइम है वो है डिसेंट्रलाइजेशन का, क्योंकि cryptocurrency का सही मतलब ही डिसेंट्रलाइजेशन है, ठीक है। तो जब डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज लोग यूज़ करेंगे, जहाँ पर लोग अपने डिसेंट्रलाइज वॉलेट जैसे कि मेटामास्क या ट्रस्ट वॉलेट के थ्रू डायरेक्ट इंटरेक्ट करके एक्सचेंज को यूज़ कर सकें, फास्ट एंड रिलायबल, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यूज़र इंटरफेस होगा, क्विक सर्विस होगी, तो लोग क्यों Centralized Exchange यूज़ करना पसंद करेंगे जबकि वो सारी चीज़ें वहाँ पर उनको डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पर मिल रही हैं। अभी दोस्तों काफ़ी सारे एक्सचेंजेस ऐसे हैं जो स्पॉट डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस ऐसे हैं जो spot service and future service provide करना स्टार्ट कर रहे हैं ऑलरेडी, काफ़ी अच्छा वर्क कर रहे हैं। लेकिन Centralized Exchange के जैसे जो एकदम इंस्टेंट जो यहाँ पर हमें रेस्पॉन्स मिलता है वो चीज़ अभी नहीं देखनी मिलती, क्योंकि ट्रांजेक्शन अप्रूव करना है, ये सब चीज़ें हमें होनी करनी पड़ती हैं। लेकिन आने वाले टाइम के अंदर ये सब चीज़ें और भी ज़्यादा फास्ट हो जाएंगी और जो डेवलपमेंट है वो ज़्यादा इंप्रूव हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शन है, हम लोग डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज कौन कौन से हैं जिनको हम यूज़ कर सकें उनके बारे में दोस्तों हम लोग बाद में किसी और वीडियो में बात करेंगे कि कौन कौन से डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज बेस्ट हैं जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं बिना किसी को पता चले भी। तो उसके बारे में आप लोग कमेंट करके बताइएगा। लेकिन फिलहाल अभी हम लोगों को क्या करना है, जब हम Centralized Exchange को स्टॉप कर देंगे या सेंट्रलाइज वॉलेट स्टॉप कर देंगे यूज़ करना, तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, सबसे पहले send your funds before first April uh, to your decentralized wallet और डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज। बेसिकली एक्सचेंज नहीं, बेसिकली uh, इसको वॉलेट ही बोलेंगे, क्योंकि जब हम एक्सचेंज यूज़ करते हैं तो वो भी वॉलेट के थ्रू ही कनेक्ट होता है। तो यहाँ पर send your fund into decentralise wallet before first April, एक ऐसे वॉलेट के अंदर जो कि नॉन कस्टोडियल होगा, जिसका एक्सेस आपके पास ही होगा और किसी के पास नहीं होगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप में से काफ़ी सारे लोग हैं जो अभी Centralized Exchange पर फंड्स को होल्ड करते हैं जहां पर आपकी KYC वेरीफाइड है, फिर वो चाहे इंडियन एक्सचेंज हो या फिर वो Global एक्सचेंज हो, ठीक है।
तो आपको सबसे पहले फर्स्ट स्टेप क्या यहाँ पर फॉलो करना है अप्रैल फर्स्ट से पहले, स्पेशली इंडियन यूज़र्स को यहाँ पर, तो जितना भी फंड आपके सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर है जहाँ पर आपकी KYC है उसको फर्स्ट अप्रैल से पहले ट्रांसफ़र कर लो किसी दूसरे सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर जहाँ पर KYC की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अब ऐसे कौन-कौन से सेंट्रलाइज एक्सचेंज है जहाँ पर हम विदाउट KYC जस्ट अपना two F two factor authentication डालकर एंड ईमेल वेरीफाई करके हम लोग उसको यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको सजेस्ट यहाँ पर करना चाहूँगा MEXC exchange, जो कि एक Global एक्सचेंज है जहाँ पर आपको दुनिया भर के सारे एसेट मिल जाएंगे एंड यहाँ पर विदाउट KYC आप लोग वन BTC तक का ट्रेड यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं। वन टू BTC तक का एवरी डे का यहाँ पर वॉल्यूम का होता है, ट्रेड का, sorry deposit and withdraw I mean. इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं सेकेंडली सजेस्ट करना चाहूँगा Kucoin का। Kucoin में भी आप लोग विदाउट KYC वन BTC तक की यहाँ पर हम लोगों को छूट मिलती है एवरी डे की, यानी कि एवरी डे आप लोग वन BTC तक का डिपॉजिट एंड विड्रॉ कर लो, ट्रेड कर लो, कुछ कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो एवरी डे मिल रहा है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। सेकेंडली यहाँ पर, थर्डली मैं यहाँ पर रिकमेंड करना चाहूँगा आपको Hoo Exchange. तो Hoo Exchange भी दोस्तों विदाउट KYC यहाँ पर जस्ट टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लगाया अपना एंड बाकी आप इसको नॉर्मली यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर भी वन BTC के आसपास की यहाँ पर ऐसे ही कुछ यहाँ पर हमें छूट मिलती है जिसमें हम विदाउट KYC ट्रेड वगैरह कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हो सकता है दो तीन और डिफरेंट एक्सचेंज हो, मैंने अभी उनको ऐड नहीं किया है। ये जो तीन एक्सचेंज है यही इनफ है, लेकिन सबसे first of all MEXC and Kucoin में आपको रिकमेंड यहाँ पर करूँगा। ठीक है, तो आपने सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर जब आप फंड सेंड करते हो दूसरे सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर जहां पर KYC नहीं है, तो इससे क्या होगा दोस्तों, जब आप सेंट्रलाइज एक्सचेंज से जहां पर आपकी KYC है उसके बदले में दूसरे एक्सचेंज पर फंड सेंड करते हो तो आपका फंड इससे मिक्स मैच हो जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि इस वाले एक्सचेंज पर आपकी KYC नहीं है। ठीक है, जब आप यहाँ से फंड सेंड दूसरे एक्सचेंज पर सेंड करोगे तो ये दूसरे एक्सचेंज के हॉट वॉलेट के अंदर जाएगा एंड आपका जो फंड है वो मिक्स मैच हो जाएगा, यानी कि जहाँ पर आपकी KYC है वो वहाँ के लोग पता नहीं लगा सकते कि आपने जो फंड सेंड किया है अब वो एग्जैक्टली आपका कौन सा वाला फंड है। ठीक है, उसको पता लगाया नहीं जा सकता। अब दोस्तों ये चीज़ अब बहुत डीपली अगर चेक करेंगे तो फाइंड की सकता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इसके अंदर खिचड़ी हो जाती है, हर ईजिली पता लगाना इसका बहुत मुश्किल है। ठीक है, एकदम खिचड़ी सी पक जाती है, सब कुछ मिक्स मैच हो जाता है इस तरीके से। ठीक है, अब उसके बाद क्या करेंगे आप, जो भी फंड यहाँ पर सेंड करेंगे MEXC exchange पर विड्रॉल फीस बहुत मिनिमल होती है, USDT हो, XRP हो, कोई दूसरे को है ना बहुत मिनिमल, जैसे कि बाइनेंस पर होती है ना सेम ऐसी। अब आप क्या करेंगे, अब आपने सेंट्रलाइज एक्सचेंज से जहाँ पर आपका KYC नहीं है, यहाँ से आप ट्रांसफ़र करेंगे अपने फंड को डिसेंट्रलाइज वॉलेट के अंदर, जैसे कि मेटामास्क के अंदर, ट्रस्ट वॉलेट के अंदर, अटोमिक वॉलेट के अंदर। एंड यहाँ पर आप लोग हार्डवेयर वॉलेट का भी यूज़ कर सकते हो अगर आप एक हाई एंड सिक्योरिटी चाहते हो अपने फंड्स के साथ। अगर आपका goal long term crypto currency को होल्ड करने का है एंड आपका बहुत ज़्यादा फंड है जिसको आपको होल्ड रखने में रिस्क लगता है, तो सबसे बेस्ट होता है दोस्तों हार्डवेयर यूएसबी स्टिक वॉलेट, जिसके अंदर आप कितना भी cryptocurrency स्टोर कर सकते हो, bitcoin, B N B, Ethereum, Ripple, U S D T, whatever you like, you can hold your cryptocurrency in this wallet for long term, जिसमें आपको डेली डेली यूज़ नहीं करना पड़ता। तो काफ़ी सिक्योर रहता है, क्योंकि इसके जो सीड फ्राज मिलते हैं वो आप स्पेशली एक तो नोटबुक पे लिखते हो एंड एवरी ट्रांजेक्शन जो होती है वो आपको हार्डवेयर वॉलेट के साथ कंफर्म करनी होती है। तो यहाँ पर हैक करना नामुमकिन है जिसके पास ये वॉलेट होगा। उसके बाद भी इसके अंदर पासकोड सिक्योरिटी होती है, ट्रांजेक्शन को अप्रूव करना होता है, तो काफ़ी ज़्यादा ये अच्छा वॉलेट है लॉन्ग टर्म एंड ज़्यादा फंड को होल्ड रखने के लिए। तो ये वॉलेट आप बाय कर सकते हो, I guess छः सात हज़ार रुपये इसकी कीमत होती है। एंड बाकी अगर आप अटोमिक वॉलेट या फिर ट्रस्ट वॉलेट या फिर आप मेटामास्क यूज़ करना चाहते हो, जो कि हम जिसे हम बोलते हैं नॉन कस्टोडियल डिसेंट्रलाइज वॉलेट, ये सभी वॉलेट डिसेंट्रलाइज वॉलेट हैं, फिर वो चाहे हार्डवेयर वॉलेट हो एंड ये जो सॉफ्टवेयर वॉलेट है, ये ये सभी डिसेंट्रलाइज नॉन कस्टोडियल वॉलेट हैं। यानी कि इसका मतलब इनकी जो प्राइवेट की जो सीड फ्राज होती है वो आपको मिलती है एंड उसी का जिसके पास वो वर्ड्स हैं, जिसके पास वो सीड फ्राज हैं, सिर्फ उसी के पास वॉलेट का कंट्रोल होता है। तो बेहतर रहिए, बेहतर यही होगा दोस्तों, जब आप वॉलेट क्रिएट करते हो तो वहाँ पर आपको सीड फ्राज मिलते हैं जिसको आप एक नोटबुक पर सेव कर रहे हैं rather than saving in your mobile और इन योर कंप्यूटर। अगर आप सॉफ्ट कॉपी सेव करना चाहते हो तो सिर्फ और सिर्फ अपने क्लाउड ड्राइव पर ही सेव करें, जैसे कि ड्रॉप बॉक्स, गूगल ड्राइव, जहाँ पर आपकी हाई सिक्योरिटी रहती है वहाँ पर आप लोग सेव करें अपनी सॉफ्ट कॉपी को। तो दोस्तों इस तरीके से क्या होगा, जो आपका फंड है वो मिक्स मैच होने के बाद आपके डिसेंट्रलाइज वॉलेट के अंदर आ जाएगा, जिसके थ्रू कोई भी एंटिटी ईजिली ट्रैक नहीं कर सकती। का, मतलब काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा ट्रैक करना। तो ये काफ़ी सही चीज़ है दोस्तों, यही एक सही तरीका है। इसके बाद जब आपको सपोज़ कि आपको कभी फंड्स की नीड है, आपको विड्रॉ करना है या कभी आपको बिटकॉइन बाय करना है, तब आप क्या कर सकते हैं। तो करंट सिनेरियो के अंदर मैं आपके साथ सिर्फ दो एक ही एक दो ही रास्ते ऐसे हैं जो मैं शेयर करना चाहूँगा। बाकी और भी जुगाड़ हैं दोस्तों, कहने को तो काफ़ी सारी जुगाड़ें हो सकती हैं, लेकिन वो सभी मैं वीडियो के अंदर नहीं शेयर करना चाहूँगा। सिर्फ कुछ ही एक दो तीन यहाँ पर मैं आपके साथ वे शेयर करना चाहूँगा जो कि आप यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ईजी भी हैं और सारे के सारे जो तरीके हैं दोस्तों वो है पी टू पी तरीके के, ठीक है। पीयर टू पीयर तरीके से हम लोग विदाउट के वाई सी कैसे हम लोग विड्रॉ कर सकते हैं डेली बेसिस पर भी एंड जैसे भी आपको सही लगे। तो कौन कौन से एक्सचेंजेस हैं, कौन कौन से एक्सचेंजेस हैं जो peer to peer service provide करते हैं जिसमें हम लोगों को केवाईसी नहीं करना पड़े। तो यहाँ पर कुछ मैंने Global एक्सचेंजेस के नेम की लिस्ट लगा रखी है जो कि peer to peer service provide करते हैं, लेकिन इसमें से कौन-कौन से एक्सचेंजेस हैं जो हमारे काम के हैं सिर्फ, जिसमें से हम लोग पीयर टू पीयर कर सकते हैं, तो समझते हैं।
एक्सचेंजेस के नेम यहाँ पर है, मोबाइल नंबर किस में नीड होती है, किसके अंदर नहीं होती, किसके अंदर केवाईसी की नीड होती है, किसके अंदर नहीं होती, एंड कितनी लिमिट तक हम लोग पीयर टू पीयर का यहाँ पर विड्रॉ कर सकते हैं, तो हम लोग समझते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा आपकी हेल्प करेगा आपके फंड्स को विड्रॉ करने में या डिपॉजिट करने में, अगर आपको बिटकॉइन बाय करने हैं पीयर टू पीयर के थ्रू एंड अच्छी सर्विस चाहिए तो वो चीज़। तो सबसे पहला दोस्तों यहाँ पर नेम है पैक्सफुल का। क्या पैक्सफुल में जब आप साइन अप करते हो तो वहाँ पर मोबाइल नंबर की नीड होती है? हाँ दोस्तों, जब आप पीयर टू पीयर ट्रेड करोगे तो आपको मोबाइल नंबर की यहाँ पर नीड होगी एंड यहाँ पर केवाईसी की ऐसी कोई हाईली रिकमेंडेशन रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन विदाउट केवाईसी आप सिर्फ यहाँ पर वन थाउजेंड डॉलर तक की ही सॉरी वन थाउजेंड डॉलर तक की यहाँ पर आप ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। वन थाउजेंड डॉलर तक का ही अमाउंट या तो बाय कर सकते हो या फिर सेल कर सकते हो पैक्सफुल के थ्रू। अब ये पैक्सफुल क्या है आप में से हो सकता है कुछ लोगों को शायद नहीं पता हो। दोस्तों जेन्युइन एयरड्रॉप चैनल पर मैंने आपके साथ काफ़ी टाइम पहले पैक्सफुल के रिगार्डिंग 10-11 वीडियो शेयर की हैं, जिसमें से कुछ 3-4 वीडियो ऐसी भी हैं जहां पर आपके साथ शेयर किया है पैक्सफुल के बारे में कैसे यूज़ कर सकते हैं एंड यहाँ पर हम लोग पी टू पी ट्रेड को कैसे कंप्लीट कर सकते हैं, तो आप प्ले लिस्ट के अंदर जाकर देख सकते हैं हमारे जेन्युइन एयरड्रॉप चैनल पर। तो ये जो वन थाउजेंड डॉलर की लिमिट है दोस्तों, ये सिर्फ वन टाइम लिमिट है, यानी कि <clears throat> आप पूरी लाइफ के अंदर जो आपने एक अकाउंट बनाया है तो उस अकाउंट से सिर्फ आप वन थाउजेंड डॉलर का ही यहाँ पर ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। एंड अगर आपको फिर से और भी ज़्यादा ट्रेड करना है तो फिर से न्यू मोबाइल नंबर लगाकर नया अकाउंट बनाना पड़ेगा, देन उसमें ट्रेड करनी पड़ेगी, अंडरस्टैंड। तो इस तरीके का लूप आपको ये चलाना पड़ेगा। तो फिलहाल तो दोस्तों ये पैक्सफुल की तरफ से है। सेकेंडली, Kucoin पर मोबाइल नंबर की नीड होती है। यस, Kucoin पर जब आप पी टू पी ट्रेड करते हो तो वहाँ पर आपको मोबाइल नंबर की नीड होती है, लेकिन केवाईसी की यहाँ पर कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। लिमिट यहाँ पर होती है दोस्तों वन बिटकॉइन की, वन BTC, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी खासी लिमिट मिलती है जिसमें आप डिपॉजिट विड्रॉ कर सकते हो। डेली की लिमिट है दोस्तों ये, ठीक है। वन BTC एवरी डे की लिमिट है। केवाईसी की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन आपको जब पी टू पी करनी है तो मोबाइल नंबर अपना वहाँ पर आपको आ, करना पड़ेगा बाइंड। एंड यहाँ पर आ, आ, जब आप without KYC buy and sell यहाँ पर करते हो तो Kucoin पर सिर्फ और सिर्फ आप यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी के रुपीज़ की यहाँ पर एक सिंगल ट्रेड यहाँ पर ले सकते हो मैक्सिमम, ठीक है। तो ट्वेंटी के रुपीज़ से आप बार बार कितनी भी ट्रेड ले सकते हो एक बार में without KYC user, non KYC user सिर्फ बीस हज़ार रुपये की ट्रेड ले सकते हैं। तो बीस बीस हज़ार रुपये करके आप कितना भी यहाँ पर बाय सेल एंड कर सकते हो पी टू पी ट्रेड के अंदर, ठीक है। I N R को विड्रॉ करना है, डिपॉजिट करना है, वो सब चीज़ें। Huobi Exchange, क्या Huobi Exchange पर मोबाइल नंबर की नीड होती है पी टू पी ट्रेड करने के लिए? नो। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ टू फैक्टर ऑथेंटिकेटर लगाकर भी हम काम चला सकते हैं, ठीक है। तो उसके अंदर मोबाइल नंबर लगाना मैंडेटरी नहीं होता। केवाईसी की नीड होती है इसको यूज़ करने के लिए? नो। लेकिन यहाँ पर जो लिमिट होती है सिर्फ और सिर्फ पी टू पी ट्रेड की बात कर रहा हूँ मैं, पी टू पी ट्रेड की यहाँ पर एवरी डे की लिमिट होती है दोस्तों वन फिफ्टी सेवन डॉलर, ठीक है। तो यहाँ पर एवरी डे की जो डिपॉजिट एंड विड्रॉ की लिमिट होती है वो 157 डॉलर होती है। एवरी डे आप यहाँ से या तो I N R में विड्रॉ कर सकते हो या फिर आप लोग यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हो, मतलब दोनों में, दोनों मिलाकर भी आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन total amount of volume one fifty seven dollar. तो आप जैसे कि देख सकते हैं ये मैंने बिल्कुल न्यू अकाउंट एक बनाया है, एकदम फ्रेश अकाउंट है। एंड यहाँ पर, um, यहाँ पर मैंने कोई भी के वाई सी वगैरह यहाँ पर, के वाई सी वगैरह नहीं की है, जहाँ तक कि अभी मैंने यहाँ पर अपना गूगल ऑथेंटिकेटर भी यहाँ पर नहीं लगाया है, ना ही फ़ोन, फ़ोन नंबर यहाँ पर बाइंड है, ठीक है। तो जब आप बाय क्रिप्टो पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देखोगे पी टू पी मार्केट का ऑप्शन एंड यहाँ पर आप अपना I N R amount select कर सकते हो एंड यहाँ पर आप आ, सेल कर सकते हो। जैसे सेल पे मैं क्लिक करता हूँ और मुझे सेल करना है तो बहुत सारे यहाँ पर वेंडर्स ऐसे मिल जाते हैं जिनको हम लोग I M P S bank transfer के थ्रू या फिर गूगल पे यू पी आई के थ्रू, कुछ लोगों कुछ लोगों की यहाँ पर रिक्वायरमेंट होती है कि के वाई सी करो भैया, लेकिन कुछ लोगों की रिक्वायरमेंट होती है कि विदाउट के वाई सी भी वो लोग एक्सेप्ट करते हैं। दोस्तों पी टू पी ट्रेड करते वक्त सिर्फ एक, एक बात का सबसे आपको खास ध्यान रखना है, जब भी आप अपने फंड्स को सेल कर रहे हो, ठीक है, I N R के लिए, तो अपना फंड जब तक आपको रिलीज़ नहीं करना जब तक अमाउंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर रिसीव नहीं हो जाता, बस इस बात का ध्यान रखना। ऐसा नहीं होगा आप कहीं आप पहले रिलीज़ कर दो एंड सामने वाली पार्टी जो है वो आपका आपको ट्रांसफ़र ही ना करे। तो इस चीज़ का पी टू पी के अंदर हमें थोड़ा ध्यान रखना होता है, ठीक है। तो Huobi एक्सचेंज काफ़ी सही लगा, लेकिन यहाँ पर जो लिमिट है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, तो इसमें भी हम लोग काम चला सकते हैं। अब रही बात दोस्तों M E X C, M E X C के अंदर मोबाइल नंबर की नीड होती है, येस, एंड MEXC के अंदर के वाई सी की भी नीड होती है पी टू पी ट्रेड करने के लिए, तो ये हमारे किसी काम का नहीं है। गेट डॉट आई ओ के अंदर भी मोबाइल नंबर की नीड होती है एंड के वाई सी की नीड होती है, ये भी हमारे किसी काम का नहीं है। बाइनेंस के अंदर भी के वाई सी, मोबाइल नंबर की एंड के वाई सी की नीड होती है। तो ये जो तीन एक्सचेंज है दोस्तों, ये हमारे अभी फ़िलहाल किसी काम के नहीं है पी टू पी ट्रेड करने के लिए, लेकिन बाकी ये जो तीनों एक्सचेंज हैं ये हमारे काम के हैं एंड इनको हम लोग पी टू पी के लिए यूज़ कर सकते हैं। इन सब के अंदर सबसे बेस्ट जो एक्सचेंज मुझे लगता है वो लगता है दोस्तों फिलहाल Huobi एक्सचेंज, क्योंकि Huobi एक्सचेंज के अंदर ना ही तो हमें मोबाइल नंबर देना, ना ही के वाई सी देनी है एंड वन फिफ्टी सेवन डॉलर की एवरीडे की लिमिट है, तो ये काफ़ी सही चीज़ है। अब दोस्तों विदाउट के वाई सी आप फंड्स तो अपने बैंक अकाउंट के अंदर ले सकते हो या फिर आप cryptocurrency बाय भी कर सकते हो, लेकिन जब I T R का टाइम आता है एवरी फाइनेंशियल ईयर पर, तो आप I T R के अंदर कैसे शो करोगे, क्या शो करोगे, इसके लिए दोस्तों आप लोग अपने सी ए से बात करें, वही आपको बेस्ट यहाँ पर गाइडेंस देगा कि आपने जो फंड विड्रॉ किया है वो आपको किस तरीके से शो करना है। बाकी दोस्तों ज़्यादा डिटेल से मैं नहीं बता सकता इस वीडियो के अंदर एंड होपफुली यहाँ तक तो आपको समझ में आ चुका है। बाकी दोस्तों और कौन-कौन से तरीके हो सकते हैं पीयर टू पीयर के थ्रू यूज़ करने के, दोस्तों तरीके तो काफ़ी सारे हैं, लेकिन मैं सभी तरीके इस वीडियो के अंदर नहीं बताऊंगा। एंड, एंड आप, आपको अगर अपडेटेड रहना है एंड जब भी हमें फ्यूचर में कभी कोई नीड पड़ती है तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। यहाँ पर जो कुछ भी होगा दोस्तों फर्दर डिटेल मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करूँगा कि और कौन से दूसरे मेथड हो सकते हैं जिसको हम लोग पी टू पी ट्रेड के थ्रू यहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं अनोनिमसली, तो वो सब चीज़ यहाँ पर आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगी। क्योंकि एनोनिमसली चीज़ों के लिए दोस्तों ज़्यादा मैं वीडियो आपके साथ शेयर नहीं करूँगा, वो सिर्फ मैं आपको टेलीग्राम पर ही इन्फॉर्म करूँगा। सो, फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ चुका है कि हम लोगों को क्या करना है। अपने फंड्स को आप लोग कोशिश करो, एंड कोशिश नहीं डेफिनेटली आप लोग डिसेंट्रलाइज वॉलेट के अंदर ट्रांसफर करो जो कि एक सिक्योर वॉलेट हो, एंड उसके जो सीड फ्राजेस हों वो आप एक नोटबुक पर राइट करो, सबसे बेस्ट ऑप्शन है, एंड वहाँ पर अपने फंड्स को होल्ड रखो। आप लोग यूज़ कर सकते हैं Trust Wallet. I like the Trust Wallet क्योंकि यहाँ पर मल्टीपल एसेट्स हैं काफ़ी सारे, एंड अटॉमिक वॉलेट भी मल्टीपल एसेट सपोर्ट करता है, तो ये भी ऑप्शन है। लेकिन ट्रस्ट वॉलेट मैं प्रेफर करूँगा सबसे ज़्यादा। इसके बाद दोस्तों मैं सबसे ज़्यादा प्रेफर करूँगा मेटामास्क, ठीक है। लेकिन मेटामास्क और ट्रस्ट वॉलेट के अंदर डिफरेंस सिर्फ इतना है, Trust Wallet multiple crypto currency support करता है एंड मेटामास्क सिर्फ इथेरियम वर्चुअल मशीन के नेटवर्क ही सपोर्ट करता है, यानी कि इथेरियम से रिलेटेड जितने भी उसके इकोसिस्टम के ब्लॉक चेन्स हैं उसी को ये सपोर्ट करेगा, जैसे कि Binance Smart Chain, Avalanche, Polygon and there are many more smart chains जो कि इथेरियम की ईवीएम टेक्नोलॉजी पर वर्क करती हैं, तो सिर्फ ये उन्हीं को सपोर्ट करता है, क्योंकि मेटामास्क जो है दोस्तों वो इथेरियम का प्रोडक्ट है, इथेरियम इकोसिस्टम का सबसे ज़्यादा यूज़ हो, हो, होने वाला एक प्रोडक्ट है। तो होपफुली दोस्तों यहाँ तक आपको आ, सब कुछ समझ में आ चुका है जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ। एंड बाकी फ़िलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही है। जल्दी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care and see you soon.